Friends, Windows 11 का one of the best important features है स्नैप लेआउट। माइक्रोसॉफ्ट ने windows 11 पे जो snap layout features है बहुत ही एडवांस तरीके से प्रेजेंट कर दिया। इस स्नैप लेआउट सेक्शन में बहुत सारा फोल्डर फाइल का जो आइकॉन है वो आइकॉन से आप मालूम कर सकते हो कौन सा चीज ओपन है। अभी बहुत एडवांस तरीके से प्रेजेंट किया माइक्रोसॉफ्ट ने windows 11 का जो स्नैप लेआउट सेक्शन है। तो आज मैं यहाँ पर इस वीडियो में बोलने वाला हूँ कि आप कैसे windows 10 पे ये snap layouts features को यूज कर सकते हो। अगर आप windows 10 का यूजर हो ना तो snap layouts features बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही नेसेसरी है। चलो मैं यहाँ पर दिखाता हूँ ये snap layouts features को आप कैसे windows 10 के साथ यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या कुछ करना होगा। देखो Friends, अभी मैं यहाँ पर windows 10 पे आ गया। आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हो, यहाँ पर इस windows 10 पे अगर बहुत सारा फाइल फोल्डर मेरा ओपन है तो एक ही साथ मैं एक ही डिस्प्ले में बहुत सारा काम कर सकता हूँ एक ही साथ। तो इसके लिए मुझे क्या कुछ करना होगा इस snap layouts features को ऑन करने के लिए। देखो यहाँ पर आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हो, यहाँ पर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया, उसके साथ साथ फायरफॉक्स को ओपन कर लिया, उसके साथ साथ मैं वर्ड को भी ओपन कर लिया। इस तीनों सॉफ्टवेयर को मैं एक ही साथ यूज करना चाहता हूँ एक ही डिस्प्ले में। इसके लिए मुझे क्या कुछ करना होगा, windows 11 पे तो ऊपर में चले जाओ, वहाँ पर snap layouts features पूरी तरह से ऑन हो जाएगा। मगर windows 10 पे आप क्या कुछ कर सकते हो, इसके लिए आपको यहाँ पर मैं दिखाने का कोशिश करता हूँ। इसके लिए आपको windows 10 पे सेटिंग में चले जाओ। यहाँ पर windows 10 पे सेटिंग में चला गया और सेटिंग में जाके यहाँ पर आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हो जो सिस्टम है, सिस्टम में आप चले जाओ और सिस्टम में जाने के बाद आपको जाना होगा यहाँ पर मल्टीटास्किंग। देखो यहाँ पर मल्टीटास्किंग है, इस मल्टीटास्किंग ऑप्शन में आप चले जाओ। मल्टीटास्किंग ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर देखो स्नैप विंडोज जो है, इसको पहले अगर ऑफ है इसको, इसको पहले ऑन कर लो। ऑन करने के साथ साथ ही ये फीचर्स को आप यूज कर सकते हो। अगर ये ऑफ है तो इस फीचर्स को आप यूज नहीं कर सकते हो। तो पहले आपको सेटिंग में जाके ये फीचर्स को ऑन करना होगा। उसके बाद मैं यहाँ पर दिखाने का कोशिश करता हूँ। उसके बाद आप किसी फोल्डर सॉफ्टवेयर को ओपन कर लो। देखो यहाँ पर मैं ये क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया, उसके साथ साथ क्रोम ब्राउजर को ऊपर में पकड़ के ऐसे करके यहाँ पर साइड में टच करो, साइड में आ गया। और इस साइड में आप कौन सा चीज़ ले, लेना चाहते हो, देखो यहाँ पर फायरफॉक्स से वर्ड है, मैं यहाँ पर वो वर्ड को ओपन कर लिया, मगर यहाँ पर वर्ड इस सिचुएशन में आया, मगर मुझे यहाँ पर वर्ड और यहाँ पर इसके नीचे और एक ब्राउजर और एक सॉफ्टवेयर को ओपन करना है। एक ही डिस्प्ले में मुझे तीनों काम करना है। तो इसके लिए मुझे यहाँ पर क्या कुछ करना होगा, मैं यहाँ पर दिखाने का कोशिश करता हूँ। वर्ड को पकड़ के यहाँ पर साइड में चले जाओ, साइड में जाके यहाँ पर छोड़ दो। देखो यहाँ पर साइड में आ गया। उसके साथ साथ अब मैं यहाँ पर सेटिंग को ओपन कर लिया। यहाँ पर देखो यहाँ पर मैं वर्ड पे यहाँ पर कुछ लिख सकता हूँ, देखो यहाँ पर वर्ड में कुछ लिख सकता हूँ और क्रोम ब्राउजर में कुछ सर्च कर सकते हो क्रोम ब्राउजर में। उसके साथ साथ यहाँ पर जो सेटिंग है, मैं सेटिंग को भी पूरी तरह से एक्सेस कर सकता हूँ। एक ही डिस्प्ले में मैं यहाँ पर तीनों सॉफ्टवेयर को पूरी तरह से ओपन कर लिया windows 10 पे भी windows 11 की तरह। सो Friends, आज मैं यहाँ पर बोलने का कोशिश की कि आप कैसे windows 11 की तरह जो स्नैप लेआउट सेक्शन है, इस सेक्शन को आप कैसे windows 10 पे पा सकते हो। इसके लिए आपको क्या कुछ फीचर्स ऑन करना होगा, सारा कुछ मैं यहाँ पर दिखाने का कोशिश किया। तो अगर इस वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करना, तो जरूर शेयर करना। तो आज चलते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द कोई नया वाला वीडियो में। तो today okay, take care, good bye, tata, thank you.